ये क्लास नंबर कौन सी है? आ, क्लास नंबर थर्टी टू है ना, शायद थर्टी टू नंबर है। आप लोग मुझे एक छोटा सा सवाल बताइए, एक छोटा सा क्वेश्चन है, पहले बताइए फिर हम आगे बाद में बढ़ेंगे। अगर ये तीन सेंटीमीटर है, ये पाँच सेंटीमीटर है, तो ये बताइए इसका क्षेत्रफल कितना होगा? जल्दी सभी जवाब दीजिए। आ, इसका एरिया कितना होगा जो फिगर दिया गया है, फट से बोलिए। रात दस बजे से UPDELED की बिल्कुल फ्री लाइव क्लास शुरू हो चुकी है। ये मैं बोल के लिख रहा था, इसमें कोई बताया आंसर? मैं देख रहा हूं, मैंने एक सवाल किया आप लोगों से। आ, सबसे पहला जवाब कृष्णा सिंह का आया है और फराना अंसारी, आ, सरवन, आ, पीहू, पीहू राजवंशी, आपकी पीहू, मतलब इनका नाम है इस तरह से, बाकी और कुछ मत समझना। चलिए ठीक है, आप लोगों ने कोशिश किया, अच्छी बात है, बहुत अच्छा है कि आप लोग कोशिश कर रहे हैं, काफ़ी अच्छी बात है। लेकिन आप लोग इस क्लास को लाइक भी करें, अभी स्टार्टिंग है, और दोस्तों में शेयर कर दीजिए, ये आपसे अनुरोध है, हमारा निवेदन है, इसे स्वीकार करिए और शेयर कर दीजिए, ठीक है। <coughs> तो इसका मैंने एरिया पूछा है, एरिया इसका सही सही होगा पंद्रह सेंटीमीटर का स्क्वायर, ये स्क्वायर लगाना नहीं भूलना, ठीक है साथियों। अगर मैं इसमें परिमाप पूछ लूं, जिसे इंग्लिश में पेरीमीटर बोलते हैं, पेरीमीटर, तो आप बताइए इसका पेरीमीटर कितना आएगा? आ, नेहा कुमारी जी बताइए कितना आएगा, जरा कोशिश करिए, एक बार कोशिश कर लो भैया, कितना आएगा? हम्म, चलो बताओ इसका पेरीमीटर कितना आएगा। हम अपने टॉपिक पे आगे तो बढ़ेंगे, लेकिन पहले ये सब जरूरी है। प्लेलिस्ट में सब है हरेंद्र जी, सब है, सब है, सब सब है। चलो कितना आएगा, दिख तो रहा है ना? जरा चश्मा निकालना बाबा, दिखता है। अच्छा ये तो लाइट बहुत ज़्यादा है सामने, इसलिए लगाया हूँ। ठीक है, इसका पेरीमीटर देखो, सिंपल सी बात है, मैंने कहा था कि भैया हो किसी भी बंद आकृति का अगर परिमाप निकालना है, उसके चारों भुजाओं को जोड़ लेते हैं, उसी को परिमाप बोलते हैं। तो चारों को जोड़ लो ना, तीन तीन छः और ये पाँच पाँच दस, सोलह आएगा। कितना आएगा? सिक्सटीन आएगा ना, वन सिक्स सिक्सटीन, सोलह। लेकिन याद रहे इसमें सेंटीमीटर का स्क्वायर नहीं लगाओगे, नहीं तो गलत हो जाएगा। इसमें सिर्फ सेंटीमीटर लगाओगे, ठीक है, सिर्फ सेंटीमीटर लगाओगे, स्क्वायर नहीं लगाओगे। ओके, चलिए तो इसके बारे में हम लोगों ने पढ़ लिया था, आगे बढ़ाते हैं। आज का टॉपिक है वर्ग, जिसे इंग्लिश में स्क्वायर बोलते हैं।
स्क्वायर, स्क्वायर के बारे में आप लोग क्या-क्या जानते हैं? हम्म, देखिए ये जो क्लास आपकी चल रही डीएलएड की, इसमें चैप्टर 11 चल रहा है और चैप्टर 11 में आप पढ़ रहे हैं त्रिभुज, आयत, वर्ग तथा वृत्त की अवधारणा। तो एक एक के बारे में डीपली पढ़ रहे हैं। साथियों, वर्ग किसे कहते हैं, इनकी पहचान क्या है? हम्म, एक ऐसी बंद आकृति जिसकी चारों भुजाएं बराबर होती हैं, फोर साइड क्या होती हैं, आपस में इक्वल होती हैं, समान लंबाई की होती हैं, इनके प्रत्येक कोण 90 अंश के होते हैं और इनके विकर्ण आपस में इक्वल होते हैं। हम बात किसकी कर रहे हैं, कुछ लिख नहीं रहा ना पीछे, दिख लीजिए भैया, ये बना लीजिए। हम इनकी बात कर रहे हैं, इनकी चारों साइड आपस में इक्वल होती हैं, चारों साइड इक्वल होती हैं, <clears throat> ठीक है। इनके विकर्ण भी आपस में बराबर होते हैं, चारों कोण भी बराबर होते हैं। बस यही परिभाषा है। एक ऐसी बंद आकृति जिसकी चारों भुजाएं आपस में बराबर होती हैं वो वर्ग कहलाता है, स्क्वायर कहलाता है, इतना ही बहुत है, ठीक है। अब बात करते हैं, इसका एक मुख्य और भी भाग है। सबसे पहले क्षेत्रफल मीन्स एरिया और एक परिमाप, इन दोनों के बारे में हम बात करेंगे क्योंकि ये फार्मूले आपके लिए आगे लाइफ में काम आते हैं। पेरीमीटर, इंग्लिश में ऐसे गोंच पोंछ के लिखते हैं जिससे लोगों को स्पेलिंग ना पता चले सही लिखा है गलत। हम्म हम्म साथियों, मैंने पहले बताया था कि कोई भी चीज मैथमेटिक्स में रट के नहीं चलता है, मुझे तो नहीं आया कभी रट के, समझना पड़ता है। क्षेत्रफल के बारे में मैंने पहले ही बताया था कि किसी भी बंद आकृति का क्षेत्रफल उस आकृति द्वारा घेरे गए संपूर्ण क्षेत्र को कहा जाता है, और इसको प्राप्त करने के लिए दी गई आकृति की लंबाई पकड़ते हैं एक, एक चौड़ाई, दोनों का गुणा कर देते हैं, वही उत्तर आ जाता है। जैसे आयत में था, लंबाई चौड़ाई का गुणा करते थे तो आयत का क्षेत्रफल बराबर लंबाई गुणे चौड़ाई बनता था, वैसे इसमें भी होगा। बड़ा खतरनाक गाना बज रहा है भाई बगल में, कोई कह ना सकेगा, जाने दो। चलो इधर देखो, ये लंबाई चौड़ाई होता है ना, लेकिन आयत में भुजाएं अलग अलग होती हैं, लंबाई और चौड़ाई अलग अलग होती हैं। वर्ग में क्या है, ओ सॉरी, हाँ वर्ग में इसमें आपस में बराबर होती भुजाएं, इक्वल होती हैं। अगर हम भुजाओं को ए ए मान लें तो क्या होगा? भुजाओं को अगर हम ए ए मान लें तो ये फाइनल में ए का स्क्वायर हो जाएंगी, क्योंकि लंबाई चौड़ाई दोनों बराबर हैं। तो मोटा मोटा हम एक शब्द में कह सकते हैं कि जो वर्ग का क्षेत्रफल होता है वो भुजा का स्क्वायर होता है। ठीक है, क्या होता है? वर्ग का क्षेत्रफल भुजा का स्क्वायर होता है। बस यही आंसर है। समझ रहे हैं ना? याद नहीं करना है, समझना है। कोई भी इस तरह से करोगे सब में ऐसे होगा, आयत और वर्ग में। याद रखो, क्षेत्रफल निकालने के लिए लंबाई चौड़ाई का गुणा करते हैं, क्योंकि वर्ग में सारी भुजाएं बराबर होती है आपस में, इसलिए वर्ग का स्क्वायर बन जाता है। ये होता नहीं है, बन जाता है। समझ रहे हो ना? कुछ कुछ इंसान सीधे साधे रहते हैं, बड़े खतरनाक बन जाते हैं, क्योंकि परिस्थितियां और लोग उन्हें वैसा बनाने के लिए मजबूर कर देते हैं। समझ रहे हो ना? एक बहुत ही भोला भाला सज्जन स्टूडेंट है, प्रयागराज या दिल्ली मुखर्जी नगर में रह के पढ़ाई कर रहा है, हाँ, लेकिन पुलिस वाले आते हैं शाम को, रोज उसको चार लाठी मारते हैं, तो अगले दिन क्या करेगा वो? आरती थोड़ी उतारने के लिए बैठा रहेगा, वो भी कुछ करेगा ना। तो इस देश में कुछ लोग ऐसे भी खराब हो जाते हैं, वो होते नहीं। आगे बढ़ें, ये आप समझ गए। अब बात करते हैं परिमाप की, पेरीमीटर की बात करते हैं। पेरीमीटर, इसका परिभाषा मैंने आपको बताया था, डेफिनेशन क्या बताया था कि किसी भी बंद आकृति के चारों भुजाओं के जोड़ को परिमाप कहते हैं। क्या कहते हैं? चारों भुजाओं के जोड़ को परिमाप कहते हैं। तो इसमें चारों भुजाओं को आपको जोड़ना है और वो क्या बन जाएगा? परिमाप बन जाएगा, यानी पेरीमीटर बन जाएगा। चारों भुजाओं को जोड़ लेना है, ठीक है। अगर हम परिमाप की बात करें तो चारों भुजा को जोड़ो भैया, तो कितना होगा? ये फोर ए होगा, यानी चार गुणे भुजा। हम कह सकते हैं कि वर्ग का परिमाप बराबर चार गुणे भुजा, चार गुणे भुजा। समझ रहे हैं ना? हो गया। ये जो मैं अभी एक सिचुएशन वाली बात बताया, लोग उस तरह से बन जाते हैं। एक गोरखपुर के आ, बहुत बड़े डॉन की बात है ये, आज के कम से कम सैकड़ों साल पहले मैंने बीबीसी पर स्टोरी देखा था। वो बहुत सीधा साधा सज्जन लड़का था, लेकिन कुछ लोगों ने उसकी सिस्टर को छेड़ा और उसने क्या किया, उसका बदला लेने के लिए उसकी मर्डर कर दिया जिसने छेड़ा था। और फिर क्या हुआ, वो पूरे देश का सबसे बड़ा मतलब खतरनाक खूंखार डाकू बन गया। समझ रहे हो ना? पहले बहुत सीधा साधा पढ़ाई करता था। तो ऐसे होता है कभी कभी, ऐसा देश और सिस्टम में गलत नीतियां और गलत शासन प्रशासन के कारण भी हो जाता है, है ना।
समझ रहे हो ना? दाऊद की बात नहीं कर रहे हैं, आप लोग इंटरनेट पे सर्च कर लेना, अभी मुझे नाम याद नहीं आ रहा है, आ, प्रकाश पांडे ऐसे कुछ नाम था, अजीब टाइप का, मतलब नाम सीधा साधा ही था, इंसान अजीब टाइप का हो गया था बस। तो ये आप लोग समझ गए, सूत्र समझ गए ना, चार गुणे भुजा। माया गौड़, ये क्लास लाइव नहीं रहती है, लाइव रहेगी कि क्या तुमको पकड़ के जगाएगा कि भैया चलो पढ़ो, हाँ बताओ क्या करेगा लाइव रहेगी तो। इसमें और क्या पढ़ना है ध्यान दीजिए, ये तो हो गया परिमाप और क्षेत्रफल, परिभाषा आप लोग जान ही गए। अब कुछ क्वेश्चन पहले कर लीजिए, फिर आगे टॉपिक पे बात करते हैं, ठीक है। कुछ क्वेश्चन कर लीजिए, फिर आगे टॉपिक पे बात करते हैं। अगर इस वर्ग की भुजा, इस वर्ग की भुजा पाँच सेंटीमीटर है, तो आप लोग फट से जल्दी से बताइए, अब चारों तरफ तो लिखना जरूरी है नहीं, हम्म आ, इसका क्षेत्रफल कितना आएगा, क्षेत्रफल कितना आएगा, जल्दी बोलिए फट से। चलो भाई चलो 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 जल्दी जल्दी चले रहो चले रहो चले रहो, एक और बना देता हूँ ये छोटका सा, ज़्यादा स्याही ना लगे इसलिए ज़्यादा बड़ा नहीं बनाऊंगा, हकीकत तो है मुझे ज़्यादा अच्छा बनाना नहीं आता है। बारह सेंटीमीटर। सबसे पहला अगर कोई जवाब दिया है तो वो है रेखा। रेखा के पहले प्रीति कृष्ण ने भी बताया था, कृष्णा सिंह, रचना, माया, शिल्पी, फिजा खान, मानसी, प्रियंका, बहुत अच्छे बहुत अच्छे, वेरी गुड। तो भैया इसका जो क्षेत्रफल है वो क्या होगा, लंबाई गुणे चौड़ाई, लंबाई और चौड़ाई बराबर है, यानी वर्ग का स्क्वायर। मैं कहाँ जा रहा है खोपड़ी, वर्ग का स्क्वायर नहीं भुजा का स्क्वायर। तो भुजा क्या है, पाँच है, पच्चीस आएगा। लेकिन एक चीज ये भी समझ लो, जो लोग सिर्फ ट्वेंटी फाइव लिख रहे हैं उनका गलत है, गलत है, गलत है, गलत है। इसका आंसर जो सिर्फ ट्वेंटी फाइव लिख रहा है उसका गलत है। ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर का स्क्वायर नहीं लिखोगे तो गलत है, तब गलत है, समझ रहे हो ना। जैसे मैंने एग्जाम्पल बताया था ना, भाई कहीं जा रहे हो, हम्म शादी ब्याह में गए हो, मुंह में गोबर लगाए, वैसे जैसे सो के उठे वैसे चले गए, कीचड़ पिचड़ लगाए, तो अंदर वहाँ हलने नहीं देंगे तुमको, कहेंगे भगाओ पागल है पागल है, समझ रहे हो। तो थोड़ा सा सिस्टम से करना पड़ता है, वर्ड को तोड़ कर समझाएं, यूपीएससी, अच्छा ठीक है ओके। तो ये हो गया, आप लोग समझ गए। अगर इसमें हम लोग को परिमाप निकालना है तो कितना आएगा, परिमाप निकालना है तो कितना आएगा, आ जाएगा, वो भी सिंपल सी बात है, परिमाप यानी पेरीमीटर। इसको मैंने बताया था कि चारों भुजाओं के जोड़ को परिमाप बोलते हैं, चारों भुजाओं को जोड़ लीजिए। या फिर एक फार्मूला मैंने बताया था, अभी अभी बना था, चार गुणे भुजा बना था ना। ये देखा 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 देखा, इनका हम का बताई। हम्म, जैसे वो बचपन में कहानी सुने हो, तोता उड़ मैना उड़, बीच में कह दिए गाय उड़ बिल्ली उड़, तो सब उड़ा देते हैं, उनके थप्पड़े थप्पड़ पड़ता है, याद है कि नहीं? वैसे ये है, इनको अभी बताया कि सेंटीमीटर का स्क्वायर लगेगा तो इसमें भी स्क्वायर लगा रहे हैं। धन्य हो प्रभु, कहाँ हो, ले जाओ इनको जल्दी, मतलब पढ़ाओ ले जाके, और गलत मत समझना। चार गुणे भुजा, भुजा पांच है, बराबर बीस सेंटीमीटर। यहाँ स्क्वायर नहीं लगाना, यहाँ स्क्वायर नहीं लगाना है। देखो पहले मतलब समझ लो, अब ये तो हो गई मजाक की बात। देखिए वहां पे स्क्वायर क्यों लगता है क्षेत्रफल में, इसमें क्यों नहीं लगता है, समझ लीजिए पहले, समझ लीजिए। नहीं नहीं, ये बड़ी बात है, अगर आप परीक्षा में इसमें स्क्वायर लगा दोगे तो टीचर इसका उत्तर गलत काट सकता है, और अगर क्षेत्रफल में स्क्वायर नहीं लगाओगे तब भी गलत काट सकता है। तो कहोगे यार गुरुजी तो हमारे बताए रहे कि स्क्वायर लगावे का है, हम लगा दें तबो गलत आए, ना लगाएं तबो गलत आए, का मतलब गुरु गड़बड़ है। तो ऐसी बात नहीं है, आप सीख नहीं रहे हो। देखिए क्षेत्रफल में क्या होता है साथियों, भुजा का स्क्वायर जैसे होता है ना, ये भुजा का स्क्वायर मतलब भुजा गुणे भुजा, यानी साइड इंटू साइड। तो ये पाँच सेंटीमीटर गुणा पाँच सेंटीमीटर ये गुणा होता है ना, हाँ। तो हमने आपको बेसिक पढ़ाया था कि गुणा करने पर घातें जुड़ जाती हैं वेरिएबल्स में, होता है ना, जब अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन पढ़ाया था बीजगणितीय व्यंजक, तो इसमें ये सेंटीमीटर का सेंटीमीटर में भी गुणा होता साथ साथ में, हाँ, तो ये 25 सेंटीमीटर का स्क्वायर हो जाता है, इसलिए स्क्वायर हो जाता है, समझ रहे हो ना। यहां क्या होता है भाई साहब, ये चार तो वैसे अकेला है, इसके आगे पीछे कोई नहीं है, सेंटीमीटर उटर नहीं है इसमें, ये सूत्र का हिस्सा है, समझ रहे हो ना। ये क्या है, सूत्र का हिस्सा है, इसमें सेंटीमीटर नहीं है। तो ये भुजा जो है यही सेंटीमीटर में अकेले है, तो इसलिए क्या करेंगे, चार पंचे बीस हो जाएगा, लेकिन सेंटीमीटर ही रहेगा, स्क्वायर नहीं लगेगा, क्योंकि इसके साथ सेंटीमीटर नहीं लगा है, सिर्फ इसी में सेंटीमीटर है बस। ये चीज आपको समझ के चलना है, ऐसा नहीं कि ऐसे जो कोई बोल दिया वही सही है, ठीक है। रुचि समझ में आ रहा है, विमलेश, प्रभा, दीपक, चलिए ठीक है, अच्छी बात है। यहाँ सभी तक सब सिंगल है, सिंगल थे। हाँ तो बताइए, जल्दी जल्दी से बताते चलिए, आया समझ में सभी को? अब इसको बता दीजिए फिर लगे हाथ बगल वाला, ये कितना आएगा, इसका क्षेत्रफल कितना आएगा पहले तो ये बताओ।
ये क्या है जो लिए हैं, दिख रहा है? मत देखो तभी अच्छा है। चलो इसका आएगा वन फोर फोर। आ, सबसे पहले रेखा ने जवाब दिया है और वो भी गलत जवाब दिया है, बहुत अच्छे। आ, सबसे पहले उसके ऊपर भी कुछ लोगों ने बताया था, आ, एक मिनट, हाँ मानसी ने बताया था और सही बताया था, बहुत अच्छे। आ, सुप्रिया, क्या कहें इनको, इनका भी गलत है। प्रियंका का भी गलत है। देखिए कुछ लोग का गलत है नहीं, वो गलत बना रहे हैं उसे। एक्चुअल में आंसर तो सही है, हाँ आंसर तो सही है। जैसे मैंने एग्जांपल बताया ना कि अगर आपको किसी की पार्टी में जाना है और आप जैसे सोए के उठे हो सुबह ग्यारह बजे वैसे चले गए, हाँ तो गार्ड तुमको अगर गेस्ट हाउस है अच्छा खासा बढ़िया जगह तो हलने नहीं देगा, कहेगा ये पागल है, भगाओ इसको भगाओ। जब तक खूब बढ़िया से उस सिचुएशन के आधार पर बन के नहीं जाओगे ना। तो वैसे इसमें क्या है, उत्तर तो वही आएगा लेकिन उसे सिस्टम से बना के लिखना है। जैसे अगर तुम वैसे चले जाओगे जैसे सो के उठे हो तब वो तुम वही रहोगे, और थोड़ा नहा धुल लोगे अच्छे हो जाओगे तब वही रहोगे, बदलोगे तो है नहीं, हाँ ना तुम्हारी आदत बदलेगी ना सहूर बदलेगा, रहोगे वही, लेकिन थोड़ा सा दिखावटी में बदल जाएगा ना, समझ रहे हो ना। तो वैसे इसका आंसर में भी करना है, आंसर वही रहेगा, लिखना वही है, लेकिन थोड़ा सा उसको सुंदर सा लिखना है, अच्छे तरीके से लिखना है, बस तरीका बदल देना है। जैसे इसका क्या होगा, क्षेत्रफल निकालने के लिए वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है, भुजा का स्क्वायर होता है। तो भुजा कितनी है, ट्वेल्व है, ट्वेल्व का स्क्वायर होगा वन फोर्टी फोर होगा, ये तो सही है, इतना भी सही है। लेकिन अभी मैं इतना चिल्ला चिल्ला के बोल रहा था, तुम लोग समझे नहीं भैया, ये सेंटीमीटर का स्क्वायर होगा, क्यों होगा? अगर ये नहीं पता है तो रात के नौ से दस में बेसिक पढ़ाता हूँ, रात के नौ से दस में जीरो लेवल पढ़ाता हूँ, उसको पढ़ लीजिए, ठीक है। गलत है मतलब, ठीक है। चलो अब इसका परिमाप बताइए। उसके पहले आप सभी जितने भी कैंडिडेट जुड़े हैं इस क्लास को तुरंत लाइक करिए, क्लास को तुरंत लाइक करिए, देर मत करिए भैया। देखो आपकी भी कुछ जिम्मेदारी है ना, हम्म करिए, जल्दी करिए। एक दिन कोनो कह रहा था कि आप भैया भैया क्या बोलते हैं, यहाँ पे कुछ बहनें भी रहती हैं, कुछ और भी लोग रहते हैं, तो मैं सबको बोल रहा हूँ भाइयों बहनों, हाँ, और भैया भाभियों, अंकल आंटियों, दादा दादियों, जो भी हैं सभी तुरंत लाइक करिए, ठीक है। चलिए <clears throat> हो गया ना, आगे बढ़े भाई, मैं लाइक करने को बोल रहा हूँ, हाँ हाँ करने को नहीं बोल रहा हूँ। चलो जल्दी से क्लास को लाइक करने को बोल रहा हूँ, मुझको नहीं, क्लास को नहीं। मित्रों तो नहीं बोलेंगे, आ, मित्रों तो वो बोलते हैं कौन, आप समझ गए होंगे, वोट मांगने वाले ना। <coughs> देखिए नीचे नंबर चल रहा है, जो लोग काफ़ी परेशान हैरान हैं, जैसे हरेन सिंह हो गए, मोहित हो गए, आ, सोनी जी हो गई, उस पर आप दिन में इंक्वायरी करिएगा, ठीक है, नंबर पे इंक्वायरी करिएगा। चलिए तो साथियों परिमाप बराबर क्या होता है, चार गुणे भुजा होती है, आयत का परिमाप बराबर होता है चार गुणे भुजा। तो साथियों चार और भुजा, भुजा कितना ट्वेल्व है, इक्वल फोर्टी एट सेंटीमीटर, ये आंसर होगा। जल्दी से इसको ख़त्म करते हैं, बहुत मज़ेदार बात हो गई है, मज़ा वाली बात नहीं होगी, सिर्फ पढ़ाई होगी। आ, <coughs> एक खतरनाक क्वेश्चन है, यह आप लोग बता दीजिए तो हम जाने। चलिए बताइए, एक वर्ग है यानी स्क्वायर है, two into two x plus four y metre है इसका जो ये भुजा है, two into two x plus four y इसकी भुजा है। ये थोड़ा अलग है भाई, बताओ कैसे कितना आएगा। इसमें से कितने लोग हैं तुरंत हाथ उठा के बताएंगे हाँ हम कर लेंगे कर लेंगे कर लेंगे। अरे कर पाओ या ना कर पाओ बोल दो बस। चलो थोड़ा दिल में तसल्ली मिल जाएगी जेरा कि हाँ भाई इतना लोग कर लिए हैं, बाकी हम बताएंगे। <coughs> देखिए सीन आ, सीधा सा है, सिंपल सा है। इसमें जो इसकी भुजा दी गई है वो नहीं समझ में आ रही कि इंसान है, एक जानवर है, एक शैतान है, का है ये ना। कर लेंगे चलिए, झूठा ही सही, हाँ पल भर के लिए कम से कम बताया तो, वो नहीं बोलने वाला हूँ मैं, नहीं आ रहा ठीक है, झूठ ही बता दिया, अच्छा है। तो क्षेत्रफल बराबर क्या होता है साथियों, वर्ग का क्षेत्रफल बराबर होता है भुजा का स्क्वायर, भुजा का स्क्वायर होता है ना। तो जो भुजा दी गई है इसका स्क्वायर कर लीजिए, सिंपल सा है, लेकिन बहुत बड़ा हो जाएगा यार, ये बड़ा हो जाएगा ना, ये इतना इसका परिमाप दिया गया था एक्चुअली। भुजा इसकी छोटी सी थी, मैं वही लिखूंगा, इतना बड़ा नहीं लिखूंगा, नहीं बहुत बड़ा हो जाएगा, नहीं तो बहुत बड़ा हो जाएगा। इसकी साइड आप इतने लिख लो, एक्स प्लस टू वाई, ये बहुत बड़ा हो जाएगा, हो तो जाएगा लेकिन फिर बहुत बड़ा हो जाएगा, इतना बड़ा कभी एग्जाम में आता नहीं।
X plus two Y, ये क्या है, साइड है, ठीक है। तो साथियों ये भुजा की जगह पर x प्लस टू वाई लिखेंगे, इसका स्क्वायर। अब ये थोड़ा स्टैंडर्ड हो गया, अगर आपने सिक्स सेवन एट में मैथ नहीं पढ़ा था ढंग से तब आपको दिक्कत हो सकती है, ठीक है। इसका स्क्वायर करने का मतलब ये है, आ, इसमें दो तरीका हो सकता है। एक तो सूत्र लगा सकते हो आप ए प्लस बी का होल स्क्वायर वाला, ए प्लस बी का होल स्क्वायर ना, तो लगा दीजिए फार्मूला, ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर, यानी ये हो जाएगा फोर वाई का square plus two A B, two A और बी यानी टू एक्स वाई मतलब फोर एक्स वाई स्क्वायर है, इसको थोड़ा सुंदर सा लिख लो भैया, ठीक है। समझ में आया ना, आया ना समझ में? देखो एक्चुअल में ये सूत्र होता है, जिन लोगों को नहीं पता है, मुझे भी नहीं पता है, कंफ्यूजन में ना रखिए, लिख लीजिए ये A square plus two A B plus B square. इसको ऐसे भी लिख देते हैं सिचुएशन के आधार पर, इसको हम अलट पलट सकते हैं। ये समझ में आया ना माहिरा जी, समझ में आ रहा है? अमीषा वर्मा, अनामिका, प्रांशु, मानसी, प्रियंका, फिजा, शिल्पी, मोहित, अनुराग, कुछ तो लड़का है ही नहीं, वैसे नाम बोल दे रहे हैं, ज़्यादा है कि नहीं कहेंगे लड़की का नाम बोलते हैं, लड़कन का नहीं बोलते। एक्चुअल में इस क्लास में ना नब्बे परसेंट लड़कियां ही होती हैं, लड़के क्या होते हैं, या तो उनको मैथ आती है या तो वो पढ़ना नहीं चाहते हैं, है ना, कुछ ऐसा ही है। <coughs> तो ये हो गया। हाँ, कोई कह रहा है कि जोड़ के भी निकाल सकते हैं, ना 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 ना, बिल्कुल ना, जोड़ के इसमें नहीं निकाल सकते हो ऐसे। अगर इसमें जोड़ोगे तो फिर गड़बड़ हो जाएगा, क्योंकि ये फार्मूला बन रहा है एक। स्क्वायर में कहीं भी जोड़ने का मतलब होता ही नहीं है। हम्म, स्क्वायर में जोड़ के नहीं निकाल सकते हो। जैसे देखो अगर ये फोर का स्क्वायर है, कुछ लोग कह रहे हैं जोड़ के निकाल सकते हैं, फोर का स्क्वायर है ना, तो भैया हो चाचा हो, अगर एक फोर में फोर जोड़बा ना तो आठ आए, जबकि ये गलत है। आप स्क्वायर को जोड़ नहीं सकते हो, आप इसको ऐसे कर सकते हो, ऐसे, समझ रहे हो ना, ऐसे लिख लीजिए। आगे बढ़ें। आ, अगर ख़त्म करना है तो जल्दी जल्दी पढ़ाना पड़ेगा, अगर डिटेल में समझाना है तो टाइम ज़्यादा लगेगा। आप लोग क्या कह रहे हो कि डिटेल में समझाऊं या जल्दी जल्दी ख़त्म करूं? अगर आप लोग कह रहे हैं कि जल्दी जल्दी ख़त्म करें तो आप लोग ए लिख के कमेंट करें। अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं डिटेल में समझाऊं आराम आराम से, प्यार से, बढ़िया से, तो बी लिख के कमेंट करें। मैंने ए और बी लिखने को बोला है, कोई बी भी नहीं लिखेगा।
और ए ए भी नहीं लिखना। हम्म क्या कह रहे हो भाई? ए अभी देखो रोक रहा था फिर भी ये लोग लिख दिए ना भाई, तो थोड़ा टाइम लगेगा। हम्म कुछ लोग कभी कभी आ जाते हैं, जल्दी जल्दी करने लगते हैं, तो जिनको जल्दी थी वो चले गए, मैंने पहले बताया था। हम्म जिनको जल्दी थी वो चले गए, तो अगर आपको भी जल्दी है तो आप भी चले जाओ, पढ़ाएंगे हम वैसे ही। <clears throat> चलिए, तो ये हो गया। आ, एक वर्ग का विकर्ण दिया है भैया, हम्म वर्ग का विकर्ण दिया है। ए भाई साहब एक मिनट, इसमें मैं एक सूत्र नहीं लिखवाया था। वर्ग के विकर्ण की लंबाई, ये फार्मूला लिख लीजिए, वर्ग के विकर्ण की लंबाई, ये सूत्र भी लिख लीजिए, लंबाई बराबर अंडर रूट दो इंटू भुजा। अगर विकर्ण निकालना है तो ये होता है इसका फार्मूला, ठीक है। विकर्ण मतलब जानते हो, डायगोनल। आप कुछ कहेंगे इंग्लिश बोल रहा भाई, इधर देखो, मैं ये बताना चाहता हूं आप लोगों को, दिख रहा है ना? विकर्ण का मतलब ये भुजा, ये ये अगर इसे हम बीसी लिखें, ये समझ रहे हो ना? अगर इनकी साइड ये फाइव फाइव सेंटीमीटर है चारों तरफ, और हमें बीसी निकालना है तो कैसे निकालेंगे? दिख तो रहा है ना पूरा, समझिए। चलिए अब हम एक क्वेश्चन ही दे देते हैं। Five into under root two centimetre इसका विकर्ण दिया है, यही लिख देता हूँ, five into under root two centimetre दिया है, आपको ये निकालना है। भुजा बताओ कितना आएगा, बताइए कितना आएगा, जरा कोशिश करिए एक बार। और हाँ, बीच बीच में क्लास को लाइक करते जाइए, और एक चीज़ और प्रॉमिस करिए, अपने आप से वादा करिए, भले आज तक किसी का वादा ना निभाया हो लेकिन मेरा निभाइएगा। इस क्लास को जब क्लास खत्म हो जाएगी ना, तो अपने व्हाट्सएप ग्रुप में और अपने व्हाट्सएप के स्टेटस में लगा दीजिएगा, ठीक है। अक्सर मैं स्टेटस देखता हूँ लोगों का कभी कभी, तो लोग बड़े खतरनाक खतरनाक चीज़ लगाए रहते हैं, समझ रहे हो? मतलब देखो तो भावनाओं में ही खो जाओ, बह जाओ। जैसे मैंने स्टार्टिंग में अभी क्लास शुरू करने के पहले बोला था ना, दिल के अरमा, और आगे सुने थे ना आप लोग, मेरी आवाज़ थोड़ी बेसुरी टाइप की, इसलिए मैं गाता नहीं हूँ। चलो तो भैया क्वेश्चन ये है कि ये वर्ग का क्या है, विकर्ण है, तो विकर्ण की लंबाई हमें दी गई है और ये फार्मूला लगा देना है। चलो भाई, भुजा का स्क्वायर भी होता है का? हमें तो लग रहा है कि भुजा का स्क्वायर होता है का?
कितना आएगा? अरे वाह, मैंने थोड़ा सा बोला, ये सब जान गए। तो ये वर्ग के विकर्ण की लंबाई दी गई है five into under root two बराबर फार्मूला लगा दीजिए अंडर रूट टू इंटू भुजा। हमें क्या करना है, भुजा फाइंड करना है। हम्म, क्या करना है, भुजा निकालना है ना। कर लेंगे कि नहीं यहाँ से आप लोग? ऐसे ही कुछ क्वेश्चन था, एक मिनट, कितना आएगा, पाँच आएगा कि पच्चीस आएगा? लेकिन मुझे इसमें कुछ गलत लग रहा है। अबे गलत नहीं है भाई, सब सही है। कितना आएगा, दिख नहीं रहा है, मतलब का है, इंटरनेट खत्म हो गया क्या आप लोग का? पाँच आएगा, सही है, फाइव आ रहा है। अच्छा थोड़ा थोड़ा रुक रहा है, झोल हो रहा है इसमें, थोड़ा वीडियो फंस रहा है, जाना नहीं कहीं, रुक जाना थोड़ा सा। हाँ साथियों वीडियो थोड़ा फंस रहा है। हाँ तो यहाँ से हम हल करेंगे तो ये हो जाएगा five into under root two, और ये रूट टू इधर आएगा भाग में हो जाएगा इक्वल भुजा, यानी पाँच बराबर भुजा। कहने का मतलब क्या आ गया, भुजा कितने आ गई, पाँच सेंटीमीटर। मैंने पाँच लिखा भी था तो तुम लोग वैसे भी नकल कर लिए, समझ गए ना। इस तरह से अगर मैं एक सवाल और पूछूं, भाई थोड़ा थोड़ा हैंग कर रहा है ना ये, एक मिनट देखने दो यार, मुसीबत में मुसीबत काहे को आ जा रही है, क्यों मैंने ठेका लिया सारी मुसीबतों का, का मेरे पास ही क्यों आ रही है सब। आकांक्षा, प्रीति, रेखा, राजा आलम, प्रीति यादव, कृष्णा, रुचि, बहुत अच्छे, वेरी गुड। चलिए तो इसका अगर मैं एरिया पूछूं तब भी आप लोग कर लोगे, एरिया भी निकाल लोगे ना? हम्म, अब चलेगा, अच्छा चलेगा, ठीक है। तो आप लोग कर लीजिएगा, बाकी क्वेश्चन हम अभ्यास प्रश्न में करवाएंगे, नहीं तो ये टॉपिक खत्म ही नहीं होने आएगा, बहुत सारे प्रश्न हो जाएंगे। आ, <clears throat> ठीक है, एक और बताइए, अगर इसकी साइड 2.5 सेंटीमीटर है, भुजा 2.5 सेंटीमीटर है, तो आप लोग इसका क्षेत्रफल और परिमाप बताना, ठीक है, क्षेत्रफल और परिमाप बताइएगा। अब पानी वानी पी लीजिए, पानी पी के मैं सोने को नहीं बोल रहा हूँ, और कॉपी कलम उठाइए, मैं कुछ लिखवाने चल रहा हूँ, इसी के बारे में लिखिए। <clears throat> हम्म, चलिए अब हम लिखेंगे वर्ग के गुण या फिर वर्ग की विशेषताएं, ठीक है, वर्ग की विशेषताएं, हेडिंग लिखिए वर्ग की विशेषताएं।
नीलम यादव, रेखा, अमीषा, सुप्रिया, फरहाना, प्रियंका, चांदनी, माधुरी, ठीक है। चलिए, तो वर्ग की विशेषताएं क्या होती हैं भैया, समझो इधर साइड में जरा ध्यान से। <clears throat> कुछ विशेषताएं इनकी हैं। नंबर एक, पहली विशेषता क्या होती है, कोई बताएगा? एनीवन कोई बताएगा? वर्ग की पहली विशेषता यह है कि वर्ग की चारों भुजाएं बराबर होती हैं। लिख लीजिए, वर्ग की चारों भुजाएं बराबर होती हैं, ये पहली विशेषता हो गई। दूसरी विशेषता लिखिए, सेकंड नंबर, वर्ग के प्रत्येक कोण नब्बे अंश के होते हैं। वर्ग के यानी कि स्क्वायर, वर्ग मीन्स स्क्वायर, स्क्वायर के एवरी एंगल 90 होते हैं, यानी राइट एंगल होते हैं, मीन्स समकोण होते हैं। चाहे तो ऐसे लिख लो कि वर्ग का प्रत्येक कोण नब्बे अंश का होता है या फिर वर्ग का प्रत्येक कोण समकोण होता है, ठीक है। तीसरा लिखिए, वर्ग के विकर्ण एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं। वर्ग के विकर्ण यानी डायगोनल, विकर्ण मीन्स डायगोनल, ये एक दूसरे को क्या करते हैं, बिसेक्ट करते हैं ना, बिसेक्ट करते हैं, इंग्लिश में यही बोलते हैं ना। इंटरसेक्ट मतलब प्रतिच्छेदित, बिसेक्ट मतलब समद्विभाजित। क्यों भाई इंग्लिश में थोड़ा कंफ्यूजन है, आप लोग बताना सही क्या है। हम्म, हिंदी में बोलेंगे क्या करते हैं, समद्विभाजित करते हैं, ठीक है। और इनकी कुछ विशेषताएं आप लोग लिख लीजिए अगर याद आ रहा है तो। बस इतनी सारी ही होती हैं, क्योंकि वर्ग बेचारा छोटा सा वैसे ही होता है, तो इसके बहुत सारे गुण प्रगुण नहीं होते हैं। और ये गुण प्रगुण क्या है, मैंने उस दिन बताया था ना, जो मैं लिखवाया अभी, वर्ग की विशेषताएं। विशेषताएं का मतलब ये होता है जैसे हर इंसान की कोई ना कोई विशेषता होती है, है ना। जैसे मैं अपना बताऊं तो हमारी विशेषता क्या है, मैं आपको पढ़ाता हूं, मैं मैथ पढ़ाता हूं, PVR study channel पर सारी क्लास की जिम्मेदारी हमारी ही होती है। किसी को क्लास नहीं मिल रही तो वो भी फ़ोन करके हमें गरियाता है, हाँ हम ही सुनते हैं। हाँ बाकी हमारे लोग साथ में हैं, हेल्प करते हैं हमारी, उनके लिए धन्यवाद उनको, लेकिन सुनना हमें को पड़ता है। और आप लोगों की नज़र में हमारी विशेषता है कि हम बहुत अच्छे हैं, ये आप लोगों की नज़र में है, बाकी हम कितने अच्छे हैं वो हमें पता है, है ना। चलो, तो यही क्या होती है, विशेषता होती है।
आ, अगला, इसमें अगला फिगर पढ़ना है आपको वृत्त। क्या पढ़ना है? वृत्त यानी सर्कल। सर्कल ये ऐसे ही खतरनाक होता है, कभी गोल चीज मुझसे बनी नहीं आज तक, या ये भी देखो अच्छा नहीं बना, रोटी तक नहीं बनती ये गोली। भाई बुरा मत मानना, वैसे भी हम अच्छे हैं, वो तो बोल देते हैं मजाक में आप लोगों को, तो कोई गलत मत समझना। चलो <clears throat> ये क्या है? वृत्त। अब वर्ग के बारे में जो भी यहाँ पे इंपॉर्टेंट था मैंने बता दिया, हाँ मैंने बता दिया। अब क्या होगा, अब यहाँ पर हम स्क्वायर की बात खत्म कर देंगे और सर्कल की बात स्टार्ट करेंगे, यानी वृत्त। वृत्त मतलब सर्कल, ठीक है। सर्कल क्या होता भैया, इनके बारे में पढ़ना है, डिटेल से पढ़ना है, लेकिन मुझे नहीं लग रहा कि आज पढ़ना है, क्योंकि आज टाइम बहुत कम बचा है। आज ही पढ़ा देंगे तो कल काहे को आओगे, कल नहीं आओगे तो फिर आगे देखेगा कौन। हाँ समझ रहे हो ना, मैं बहुत आके चिल्लाऊं, अच्छे अच्छे से पढ़ाऊं, लेकिन कोई देखेगा नहीं तो मैं पढ़ाऊंगा किसको, इसलिए मैं आज नहीं पढ़ाऊंगा। और आप लोगों को कुछ क्वेश्चन इसमें करवा देता हूं, और भी कुछ क्वेश्चन आप सुनिए और बताइए, सुनिए और बताइए। समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल कितने लोगों को याद है? ईमानदारी से बताना। समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल लिखवाया था ना, सूत्र आना चाहिए। समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल बताया था ना। विषमबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल, हीरोइन फार्मूला याद है? वो हीरोइन फार्मूला क्या बोलते हैं उसे? हीरोइन बोलते हैं, हीरोइन नहीं बोलते हैं। अरे उसका मतलब अलग है, वो हीरो हीरोइन अलग है। जिसमें तीन भुजाएं असमान दी होती हैं तो लगाते हैं, पहले पेरीमीटर निकालते हैं फिर फार्मूला लगाते हैं त्रिभुज का क्षेत्रफल का ना, याद है ना आपको? डीएलएड की और क्लास होती है चांदनी जी, अभी तो सिर्फ एक ही होती है। एक्चुअली हमारे पास बहुत सारी क्लासें हैं तो हम सिर्फ मैथ ही मैथ पढ़ा पाते हैं, बाकी हमारी कोशिश है भविष्य में जल्दी ही और भी सारे सब्जेक्ट होंगे, लेकिन अभी सिर्फ मैथ ही चल रही है। एक सवाल और बताइए, 181 का जो कोण है ये किस प्रकार का कोण है? नंबर ए, क्या ये अधिक कोण है? क्या ये अधिक कोण है? नंबर बी, बी सॉरी, क्या ये बृहत कोण है? और नंबर सी, आ, क्या ये संपूर्ण कोण है? ऑप्शन तो बहुत आसान है, ए बी सी में से कोई एक ऑप्शन बताइए।
181 का जो एंगल है वो किस तरह का एंगल है? अधिक कोण है यानी ऑब्ट्यूस एंगल है या एक्यूट एंगल है? बाकी तो इंग्लिश मुझे आती ही नहीं, क्या है? इसको अधिकांश अधिक कोण ही बताएंगे, अधिकांश लोग अधिक कोण ही बताएंगे। अनुपम, कौशल्या मौर्य, अनामिका, दीपिका, प्रभा, मानसी, विनोद, सुप्रिया, अमित, रुचि, रानी सिंह, ये अधिक कोण नहीं है, नहीं है, नहीं है, नहीं है। मैंने पढ़ाया है, अगर आपने नहीं पढ़ा तो जाके फाट पढ़ो, उसी पढ़ लो। हाँ चलो, ये अधिक कोण नहीं है। अच्छा, 151 ये किस प्रकार का कोण है? 151 अधिक कोण है या बृहत कोण है या ऋजु कोण है? बताइए जरा, बताइए किस तरह का है, आना चाहिए आप लोगों को। पहले कुछ क्वेश्चन बताइए, फिर लास्ट में मैं एक लाइन में पूरा कॉन्सेप्ट बता दूंगा कोण का। जिन लोगों ने कोण वाला चैप्टर नहीं पढ़ा है उनको भी आने लगेगा। बताइए। 151, 151 क्या है? ऑब्ट्यूस एंगल है ना। ऑब्ट्यूस मतलब O B T U S E, यानी अधिक कोण है। अधिक कोण की परिभाषा क्या होती है भैया? बताया था ना। 91 से लेकर के 179 के बीच के जितने भी कोण हैं वो सभी अधिक कोण कहलाते हैं। कितने से? 91 से लेकर के 179 तक। और मैंने बताया था, इसमें वही एग्जाम्पल दिया था वफा बेवफा वाला ना। आप लोग कहोगे ही काहे बताते हो, क्योंकि ये आप लोगों को बहुत प्यार से दिमाग में बैठ जाता है, है ना। इसमें वो भी बताया था, चार कोण ऐसे होते हैं जो एक दूजे के लिए ही बने होते हैं, उसमें तीसरे की जगह नहीं होती है, है ना। चार होते हैं ना वो। और दो ऐसे होते हैं जो कुछ कुछ दिन जिससे तालमेल बन जाए उसी के साथ सेटलमेंट हो जाते हैं। बताया था ना जब कोण पढ़ा रहे थे, जो लोग जुड़े रहे होंगे उनको याद होगा, उनको याद होगा ना। तो <clears throat> वो कौन कौन से हैं भाई जो एक दूजे के लिए ही बने होते हैं, तीसरे की जगह नहीं होती उसमें? कौन कौन से हैं बताइए। मैंने नाम बताया था ना जब पढ़ाया था, तो जैसे समकोण हो गया, समकोण सिर्फ और सिर्फ एक ही होता नब्बे अंश का, बाकी दूसरा नहीं होता उसका कोई। समकोण में कोई दूसरा नहीं होता है, ऐसा नहीं अस्सी वाले को भी समकोण बोल देंगे, नहीं। एक बताया था संपूर्ण कोण, यानी कंप्लीट एंगल बताया था। कंप्लीट एंगल में सिर्फ 360 अंश का ही होता है, एक ही होता है और कोई दूसरा नहीं होता है, बताया था ना। और ऋजु कोण बताया था जिसे स्ट्रेट एंगल बोलते हैं, वो भी सिर्फ 180 अंश का ही एक ही कोण होता है, उसके भी और कोई दूसरा नहीं होता है। एक और बताया था शून्य कोण बताया था, बाकी दो ऐसे हैं खतरनाक, जो अधिक कोण और न्यून कोण हैं, उनके अट्ठारह कोण अलग अलग होते हैं, बहुत सारे होते हैं अलग अलग, समझ रहे हो ना। जब मैंने कोण वाला चैप्टर पढ़ाया था, क्लास नंबर उनतीस या तीस नंबर में आप जाके देखिए शायद, या अट्ठाईस उनतीस तीस इसी में होगा किसी में, ठीक है। इसलिए सारी क्लास देखना जरूरी होता है। अच्छा, कितने लोग इसके पीछे की क्लासें देखे हैं, कितने लोग नहीं देखे हैं भाई? जो नहीं देखे ना, चैनल पे प्लेलिस्ट बनी है, जाके उसमें देख लीजिएगा। अ, अभी उसका लिंक मैं PVR study Telegram channel पे भेजवा दूंगा, ठीक है। PVR study Telegram channel पर आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, जाके देख लीजिएगा। और जो भी टेलीग्राम नहीं रखा है ना, वो प्ले स्टोर से टेलीग्राम एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए। जैसे व्हाट्सएप पे आप लगे रहते हो, चिपके पड़े रहते हो रात भर ना व्हाट्सएप में, वैसे टेलीग्राम भी है, ये भी उसी काम का है, लेकिन हाँ ये थोड़ा अलग है, ये पढ़ने वालों के लिए थोड़ा ज़्यादा अच्छा है, समझ रहे हो ना। तो टेलीग्राम ऐप डाउनलोड करिए, अपना अकाउंट बनाइए, PVR Study सर्च करिए, चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि PVR Study Telegram channel पे सारी क्लास की लिंक दी जाती है। अगर आपको नहीं पता है कि टेलीग्राम क्या है, Telegram channel क्या है, तो आप यूट्यूब पर जहां पे आप पढ़ रहे हो ना, PVR Study टेलीग्राम लिख के सर्च करिए, PVR Study टेलीग्राम लिख करके सर्च करिए, आपको एक वीडियो मिल जाएगा, हमारी ही शकल का एक फोटो लगी है उसमें, उसको देख लीजिए। उसमें एक एक स्टेप बताया गया है कि टेलीग्राम क्या है, कैसे डाउनलोड करते हैं, कैसे ज्वाइन करते हैं, इसका डाउनलोड करने का फायदा क्या है, नुकसान क्या है, सब मिल, मिल जाएगा, ठीक है। तो बहुत बहुत धन्यवाद, मिलेंगे फिर कल की क्लास में इसी टाइम रात के दस बजे से ग्यारह बजे के बीच, <clears throat> ठीक है। तो बहुत बहुत धन्यवाद भाई, सब लोग देख लीजिएगा। वंशिका जी कह रही हैं कि मैंने सिर्फ छह वीडियो देखा है, अभी देखना है, ठीक है, सब देख लीजिए। एक चीज़ और सुन लीजिए, सभी वीडियो ऑनलाइन देखिएगा, कोई वीडियो डाउनलोड नहीं करेगा। अगर आप यूट्यूब पे डाउनलोड करेंगे तो सारे वीडियो हटा दिए जाएंगे, इसलिए निवेदन है सिर्फ ऑनलाइन देखेंगे, सिर्फ ऑनलाइन देखेंगे और लाइक जरूर करेंगे, मतलब क्लास को लाइक करेंगे, ठीक है। तो चलते हैं फिर, किसी को कुछ कहना है क्लास के बारे में तो बोलिए। रुचि साक्या, उर्वशी, प्रियंका ठाकुर, चांदनी, गुड नाइट सभी को, गुड नाइट, बहुत बहुत welcome. और भी कुछ बोलें क्या अभी? तो साथियों जिनको भी मैथ नहीं आती है, बिल्कुल उम्मीद नहीं खोना है, उम्मीद बना के रखना है, है ना। रख हौसला, वो मंजर भी आएगा, खुशियों का चलकर समंदर भी आएगा। थक कर ना बैठ ऐ मंजिल के मुसाफिर, थक कर ना बैठ ऐ मंजिल के मुसाफिर, तू चलता जा, एक दिन मंजिल भी मिलेगी, और मंजिल मिलेगी तो भाई मिलने का मजा भी आएगा, है ना। चलते हैं फिर, बहुत बहुत धन्यवाद। किसी को कुछ कहना है तो नीचे नंबर चल रहे हैं, उन पे इंक्वायरी कर सकते हैं। रात में दस बजे से बारह बजे के बीच अगर आप व्हाट्सएप मैसेज करते हैं तो उसका रिप्लाई मैं खुद करता हूं, बाकी दिन में हमारे साथी लोग रिप्लाई करते हैं। अगर कुछ भी कहना है तो आप नीचे दिए गए नंबरों पर कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। फोन कॉल दिन में करेंगे, व्हाट्सएप मैसेज चौबीस घंटे कभी भी कर सकते हैं।